ठर्रा कहिए, कंट्री लीकर कहिए या देसी दारू कहिए, वो उसको एज कराया जाए ओक वुड बैरल में तो वही बन जाएगा विस्की।
चले जाएं बार
डिस्टिल तीन बार अगर डिस्टिल कर दिया जाए उसको तो क्या होगा, उसके सारे स्मेल, सारे टेस्ट, ऑल इम्प्योरिटीज सब गायब, वो एकदम क्रिस्टल क्लियर वाटर के जैसा टेस्टलेस स्मेल के बगैर वो हो गया Vodka.
जाएंगे।
सबसे पहले salt, then vodka and then lemon. This is the combination. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हेलो, नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत आप सभी का आज के इस वीडियो में। ऑन पब्लिक डिमांड आज रिव्यू है magic moment green apple flavour का। तो चलिए शुरू करते हैं। अच्छा, आप कहेंगे ये दो दो ग्लास, एक नोजिंग एंड टेस्टिंग ग्लास और ये दूसरा शॉर्ट्स ग्लास। आपको मैं बताऊंगा शॉर्ट्स कैसे लिया जाता है। ओके, काफ़ी कुछ मिथ है Vodka के साथ। क्या ये लेडीज़ ड्रिंक है, क्या ये आलू से बना हुआ है, Green Apple फ्लेवर है तो क्या इसमें एप्पल जूस मिलाया गया है, क्या इसमें एप्पल काट के दिया जाता है डिस्टिलेशन के टाइम पे। इन सारी चीज़ों पे बातें करेंगे और इसका नोजिंग एंड टेस्टिंग भी करेंगे, आपको बताएंगे कि कैसा ड्रिंक है ये। बॉटल के बारे में बहुत ज़्यादा बात करने की ज़रूरत नहीं है, आप सब लोगों ने देख रखा होगा इसको। It's very nice looking bottle, पूरा फ्रॉस्टेड है बाहर से, सामने कुछ कुछ इंसानों की तस्वीर बनी है, गुड लुकिंग। यहाँ सामने लिखा है रीमिक्स। रीमिक्स क्या है कि जितने भी स्पेशली मैजिक मोमेंट में जब भी कोई फ्लेवर्ड Vodka होता है तो उसमें रीमिक्स लिखा जाता है। एमआरपी की बात 760 झारखंड में। फटाफट सब करूँगा आज। एक और चीज़, सबसे पहले आप लोग फटाफट सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और लाइक वाइक कीजिए। आप लोगों के लिए मैं इतना इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाता हूँ, इतना रिसर्च करके, इतना मेहनत करके। आप लोग वीडियो देखते हैं, मज़ा करते हैं, इन्फॉर्मेशन लेते हैं और बिना सब्सक्राइब किए चले जाते हैं। It really hurts. तो अभी से आप लोग सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। आगे बढ़ता हूँ अभी। मैजिक मोमेंट ये आता है from the house of Radico Khaitan, जो कि इंडिया की नंबर वन लीकर कंपनी है और एक से एक प्रोडक्ट है रेडिको खेतान के अंदर। 8 PM whisky, huge selling whisky. अगर हाई एंड प्रोडक्ट की बात की जाए तो Rampur single malt whisky top class. अच्छा, रेडिको खेतान का पहले डिस्टिलरी का नाम भी रामपुर डिस्टिलरी हुआ करता था। बाद में खेतान ब्रदर्स ने इसको जब ओन किया तो आज की डेट में it is known as Radico Khaitan. आते हैं मैजिक मोमेंट के ऊपर।
It's a triple distilled vodka. सबसे पहले एक मिनट में बताता चलता हूँ what is the difference between whisky and vodka. हालांकि पहले मैंने दो तीन वीडियो में ये अच्छे से एक्सप्लेन किया है, इसके ऊपर मेरा शॉर्ट्स भी है, आप चाहे तो जा करके रेफ़र कर सकते हैं। अभी फटाफट बताता हूँ। किसी भी ग्रेन्स को फर्मेंट करा करके उससे अगर डिस्टिल किया जाता है तो उससे निकलता है अल्कोहल, और वो अल्कोहल अगर डायरेक्ट कंज्यूम करने के लिए आ जाए तो वो कहलाएगा ठर्रा। ठर्रा कहिए, कंट्री लीकर कहिए या देसी दारू कहिए। वो अगर उसको एजिंग के प्रोसेस में चले जाएं, उसको एज कराया जाए ओक वुड बैरल में, तो वही बन जाएगा विस्की। अगर उसको दोबारा से डिस्टिल करेंगे तो वो कुछ कुछ Vodka के जैसा आ जाएगा। दो तीन बार डिस्टिल, तीन बार अगर डिस्टिल कर दिया जाए उसको, तो क्या होगा, उसके सारे स्मेल, सारे टेस्ट, ऑल इम्प्योरिटीज सब गायब, वो एकदम क्रिस्टल क्लियर वाटर के जैसा टेस्टलेस स्मेल के बगैर वो हो गया Vodka. तो magic moment is triple distilled vodka. अब जैसे स्मिरनॉफ, स्मिरनॉफ फाइव टाइम डिस्टिल्ड होता है। आपने नाम सुना है एब्सोल्यूट का, एब्सोल्यूट टेन टाइम्स डिस्टिल्ड Vodka होता है। कई Vodka तो मैंने ट्वेंटी वन टाइम्स डिस्टिल्ड भी सुना है। तो जितना बार आप डिस्टिल करते जाएंगे उसका ओडर, उसका स्मेल, उसका टेस्ट सब वो ख़त्म होता चला जाएगा और बाद में वो एकदम न्यूट्रल, न्यूट्रल और एक्स्ट्रा न्यूट्रल होता चला जाएगा। तो ये है, जैसे आप बहुत ज़्यादा न्यूट्रल कर देते हैं, उसमें ना कोई अब स्मेल है ना कोई टेस्ट है, तो आपकी जो मर्जी वैसा फ्लेवर डालिए उसमें और उसके जैसा वो टेस्ट करने लगेगा। कुछ नहीं डालेंगे तो भी इट्स अ वेरी लाइक, आप सीधा लेमन डालिए और कुछ सोडा डालिए, कोक डालिए, स्प्राइट डालिए और आराम से इंजॉय कीजिए। तो this is vodka, magic moment triple distilled vodka. Open करते हैं इसको। Green Apple का खुशबू आ रहा है। एक और बात, Green Apple आप में से किसको किसको पसंद है? मुझे तो पसंद नहीं है, वो खट्टा सा मीठा सा अजीब सा टेस्ट। बच्चों को कभी पसंद आता है कभी नहीं आता है। I am sure कि आप लोगों में से ज़्यादा लोग Green Apple को पसंद नहीं करते होंगे, लेकिन Vodka में Green Apple इज़ द, क्या कहूँ, अल्टीमेट कॉम्बिनेशन। एक्चुअली क्या है, कोई भी अल्कोहल है वो बहुत ज़्यादा स्वीट और शरबत और उसके जैसा टेस्ट तो नहीं करना चाहिए ना। अल्कोहल को तो अल्कोहल के जैसा टेस्ट करना चाहिए, तो थोड़ा सा हार्शनेस लगना चाहिए। तो Green Apple में क्या है, वो थोड़ा सा हल्का स्वीटनेस, थोड़ा शावर और थोड़ा सा एक उसका स्मेल, तो और वो इसके साथ कॉम्प्लीमेंट करता है। अब स्मेल की बारी है, स्मेल क्या करूँ, ये तो दूर से पूरा Green Apple का स्मेल दे रहा है। एनीवे, बहुत बहुत ओवर पावरिंग Green Apple का स्मेल है। हाँ, लेकिन न्यूट्रल स्पिरिट का स्मेल पूरा ज़ीरो नहीं है। इट इज़ लाइक अगर नॉर्मल एक इंडियन विस्की में, इस रेंज की विस्की में सात आठ सौ रुपये तक की विस्की में वो वन से टेन तक में फाइव पे होता है, तो ये वन और वन एंड हाफ पे होगा। इतना ही भभका है इसमें। और भभका है नहीं, बस वो आपको पता चलेगा कि yes it's a alcoholic drink. तो ये रही बात स्मेल की। अब बारी taste. Very smooth, there is no burn at all in मुंह के अंदर। नीचे भी जाता है तो ये कोई बहुत ज़्यादा इसकी विस्कोसिटी नहीं है, ऐसा नहीं कि बहुत धीरे जाता है, आराम से नीचे जाता है, but there is no burn at all. और सीधा green apple, green apple, green apple ये है। एक बार फिर से एक और चीज़ है, Vodka चाहे ये मैजिक मोमेंट हो या इवन और कोई डिफरेंट ब्रांड भी, जिस प्राइस पे ये Vodka लाइक सिक्स सेवेंटी रुपीज़ का Vodka है, कोई भी सिक्स सेवेंटी रुपीज़ क्या हज़ार रुपये का भी विस्की इतना ईजी टू ड्रिंक नहीं हो सकता है जितना कि आ, ये मैजिक मोमेंट Vodka. इसीलिए इतना ईजी टू ड्रिंक है, थोड़ा सा फ्रूटी को एप्पल फ्लेवर या और भी डिफरेंट फ्लेवर्स में आते हैं, तो क्या है कि लेडीज़ का ये फेवरेट बन जाता है। तो ऐसी कोई बात नहीं है कि जेंट्स नहीं पीते हैं, पूरी दुनिया में इंटायर रशिया जेंट्स लेडीज़ सब लोग Vodka पीते हैं। यूरोप में भी बहुत ज़्यादा Vodka, और अभी तो पूरा world wide vodka is very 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 popular drink. चलिए, मैंने वादा किया था कि आपको मैं शॉर्ट्स भी दिखाऊंगा, तो इसमें एक shorts I think forty five M L pour करते हैं। वैसे ये शॉर्ट्स ग्लास ये थोड़ा बड़ा साइज़ का है, this is seventy five M L, ये I think fifty M L होना चाहिए। एनीवे, अब शॉर्ट्स के लिए मैं आपको दिखाता हूँ क्या तरीका है। सबसे पहले ये लेमन है कटा हुआ स्लाइस, इसको ज़रा सा यहाँ पे गीला कर लीजिए लेमन से। उसके बाद आप एक पिंच के जितना ही या पिंच से थोड़ा ज़्यादा, लाइक इतना सॉल्ट। ये लेमन इसलिए दिए थे सो that कि ये यहाँ पे टिके इधर उधर जाए ना, नंबर वन। अभी हाथ में लिया जाएगा लेमन, और इस हाथ में Vodka. ये रही तैयारी, दिस इज कॉल्ड तैयारी। अभी इसको एक साथ ऊपर जाएंगे, सबसे पहले salt, then vodka and then lemon. This is the combination. तो चलिए स्टार्ट करते हैं, फिर इसके बारे में और एक्सप्लेन करेंगे। One two three. फैंटेस्टिक। इतने के बाद आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपने कोई अल्कोहल कंज्यूम किया है। सो इजी। होता क्या है, सबसे पहले आपने सॉल्ट लिया, आपका दिमाग, आपका मुंह, वो सब सॉल्ट को समझने में वो बिजी रहता है कि ये सॉल्ट अचानक ये क्यों ऐसा, क्योंकि नॉर्मली आप तो ऐसे सॉल्ट लेकर के खाते नहीं हैं। जब तक वो आपका दिमाग, आपका मुंह ये समझने की कोशिश करता है, तब तक आप उसमें ले लेते हो ड्रिंक Vodka, और वो अंदर जाने लगता है और उसी बीच में आप दे देते हो लेमन। तो ये तीनों का कॉम्बिनेशन इतना आराम से, इतना स्मूथली इजी नीचे जाता है और फ्रैक्शन ऑफ सेकंड के अंदर कहानी ख़त्म। तो ये इतना इजी है और ऐसा कुछ नहीं कि मतलब आप ऐसे अगर शॉर्ट्स पियोगे तो आप बहुत हाई हो जाओगे, वैसा कुछ नहीं। It's normal. आप जितना ड्रिंक लेते हो, दो पैग तीन पैग, उतना आप आराम से इस तरह से भी ले सकते हो। तो आज क्या क्या हो गया, रिव्यू हो गया, नोजिंग एंड टेस्टिंग और उसके साथ डेमोन्स्ट्रेशन शॉर्ट्स का। आई होप वीडियो आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, मज़ा आया होगा देखने में। अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। मिलते हैं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग, इन्फॉर्मेटिव और मज़ेदार वीडियो में। तब तक take very good care of yourself. Bye bye.